जी स्वागत है आप सभी का wifistudy studios पर, which is a part of Unacademy. Hope I am visible audible to everyone. नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है इस बेहतरीन सेशन में। जल्दी से एक बार शेयर करेगा और एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखेगा I am audible to everyone. जल्दी से, विजिबल तो मैं हूं लेकिन ऑडिबल का एक बार आप कमेंट बॉक्स पे लिख दीजिए। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखेगा क्योंकि अभी होने वाला है बेहतरीन क्वेश्चन। दोस्त मेरे दिमाग में रखना, अपनी ये जो क्लास है 300 प्लस क्वेश्चन की, ये हमेशा होती है। सुबह मैंने क्लास कराई थी, वैसे कल भी कराऊंगा सुबह, लेकिन अपनी ये जो रात की क्लास है ये फिक्स है कि हम 8 बजे क्लास करते हैं। 300 प्लस क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन पहले होंगे, उसके बाद एक क्विज होगा, फिर दोबारा 70 क्वेश्चन, फिर एक क्विज होगा। ठीक है, तो जल्दी से एक बार शेयर करेगा सभी, जल्दी से जल्दी शेयर करेगा। और मैंने आपके लिए कल के लिए, संडे के लिए दोस्त एक बहुत बेहतरीन इंपॉर्टेंट सेशन रखा है। ठीक है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत ज्यादा हिस्ट्री का सेशन है। ठीक है, दिमाग रखिए कल संडे है तो कल मैं आपके लिए 10 से 12, कितने बजे, सुबह 10 से लेके 12 बजे हिस्ट्री का एक फ्री सेशन रखने वाला हूं जिसमें मैं 500 क्वेश्चन कराऊंगा। ठीक है, तो हमारा कल का टारगेट जो फ्री क्लास का अनअकैडमी का है वो है, दिमाग में रखिएगा, हिस्ट्री का 10 से 12 2 घंटे 500 क्वेश्चन करेंगे। तो आप जल्दी से क्विज, जब भी क्विज हो जाएगा ना, देखिए आप क्विज तो करोगे ही करोगे, अभी इसके बाद आप बस प्रोफाइल फॉलो कर लीजिएगा अमनदीप शर्मा, उससे ठीक है आपको बेनिफिट होगा। बाकी कोर्सेज कल से लाइव है, 25 अक्टूबर से साइंस के कोर्सेज लाइव है। आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, मैनेज गोल पे सिलेक्ट करके, गेट स्टूडेंट क्लिक करके, मन सिलेक्ट करके रेफर कोड यूज करिए लाइव अमन। बाकी डिस्काउंट अगर आपको चाहिए लाइव अमन से 10% डिस्काउंट आएगा, इससे ज्यादा डिस्काउंट चाहिए तो इस क्लास के बाद जो क्विज होगा उसे जरूर ठीक है करिएगा। ठीक है, लीजिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, और 100 क्वेश्चन टारगेट अभी हम कर लेंगे इसी क्लास में। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन आंसर के भाई, शेयर करना सेशन को। जेनेटिक कैरेक्टर जो लिविंग बीइंग का होता है वो ट्रांसफर होता है, ठीक है, ऑफस्प्रिंग में किस तरीके से। मान लीजिए अगर लिविंग बीइंग से ऑफस्प्रिंग में, ठीक है, जेनेटिक ट्रांसफर हो रहा है कैरेक्टर, तो वो किसके थ्रू होगा, जल्दी से बताएगा। देखिए अब कुछ बच्चे, ये तो कुछ है ही नहीं, ये दोनों तो ऑप्शन में ही नहीं है, ये दो बचते हैं। अब राइबोसोम और क्रोमोसोम में बहुत बच्चे डाउटफुल होंगे कि भैया इसमें से कौन सा होने वाला है, तो यार याद रखिए क्रोमोसोम इसका आंसर और राइबोसोम इसका आंसर नहीं है। ठीक है, दिमाग रखिए राइबोसोम इसका आंसर नहीं है। ये क्वेश्चन बताइए, बड़ा बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। अगर साइकिल चलाते समय मैं पैडलिंग जो है इसको रोक दूं, ठीक है, तो थोड़ी देर बाद हमारी साइकिल रुक जाएगी और या फिर स्लो डाउन हो जाएगी। सवाल पूछा गया किस वजह से, यार जब मैं साइकिल चलाते समय जो पैडल है वो चलाना बंद कर दूं और साइकिल थोड़ी सी स्लो हो जाए, उसका एक ही कारण हो सकता है कि फ्रिक्शनल फोर्स स्टार्ट हो चुकी है। फ्रिक्शनल फोर्स जो है, ठीक है, घर्षण बल जो है उस पर काम करने लग जाएगा। बेसिक सी चीज है, अगर मैं चलता हुआ धीरे धीरे चलने लग जाऊं तो घर्षण बल क्या है, बढ़ जाएगा। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर ये किसका सैंडविच। देखिए यार, अगर मैं पपाया वर्ड देखूं और मैं पपाया आंसर ना लगाऊं तो भाई मैं बेवकूफ हूं थोड़ा सा, ठीक है। अगर ऐसा अगर मैं करूं तो सेम बेसिक चीज है यार, आपके सामने पपाया लिखा था यार, पपाया लगाओ ना, ठीक है, उसके बाद सोचने की क्या जरूरत है, समझ रहे। स्टेट ऑफ मैटर जो है तीनों के तीनों है, वैसे पांच होते हैं, ये तीन दिखा रखे तो तीनों के तीनों दिमाग पर रखेगा। Companion cell are unique to which of the following, मतलब कौन से प्लांट कैटेगरी टाइप है जिसमें कंपेनियन सेल होते हैं। बच्चे शेयर करना सेशन को, बेहतरीन सेशन है। इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा, कंपेनियन सेल किसमें होते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर बताएगा। कंपेनियन सेल किसमें होते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर बताएगा। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? आंसर क्या है बच्चे? एंजियोस्पर्म्स, ठीक है, दिमाग रखिएगा एंजियोस्पर्म्स। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। अच्छे खासे क्वेश्चन होंगे, बढ़िया तरीके से क्लास में कंटिन्यूटी बनाए रखोगे, इसका क्विज दोगे तो बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। याद रखना हमारे पांच दिन की ये जो क्लास है, इसके बाद मैं मॉक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं। बस पांच दिन में हमें सारे क्वेश्चन कवर करने हैं, बहुत कम टाइम है, हमें पूरा कवर करना है। फोटोकेमिकल स्मोक की बात करें तो ये कौन से वेदर क्लाइमेट में होती है, जल्दी से बताइए, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है कि भाई फोटोकेमिकल अगर आपसे स्मोक के बारे में पूछा जाए तो इसके लिए कौन सा क्लाइमेट होता है? आंसर क्या बच्चे, याद रखिएगा, सिंपल है, warm dry and sunny climate जिसमें फोटोकेमिकल स्मोक बनती है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नहीं करना, आसान क्वेश्चन है, ये भी कर रखा हमने। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। इंटरकैलरी मेरिस्टम्स किसमें पाए जाते हैं? अगर आपने उत्तक का चैप्टर पढ़ा हो ना, आपने अगर नाइन्थ या टेंथ क्लास में टिश्यू चैप्टर अगर पढ़ा होगा ना, ये क्वेश्चन आपको बहुत आसान लगेगा, बहुत आसान लगेगा। इंटरकैलरी मेरिस्टम की अगर मैं बात करूं तो ये प्लांट के कौन से हिस्से में होता है, जल्दी से बताइए प्लांट के कौन से हिस्से में होता है। बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। दोस्तों आपको एक काम जरूर करना है, शेयर जरूर करना है, लिंक कॉपी करके शेयर कर देना सारी जगह, दिमाग करके इंटर नोड में होता है इंटरकैलरी मेरिस्टम्स। चलिए बहुत मुश्किल क्वेश्चन लग रहा है, कुछ नहीं है। हमारे हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, कितने? चार चैम्बर होते हैं, हमें पता है बेसिकली चार चैम्बर होते हैं। पूछा गया उसमें से सेनोड किसमें प्रेजेंट होता है? नेचुरल पेसमेकर सेनोड, जिससे हमारी बीट्स बनती है, लब डब की साउंड आती है ना, ये सेनोड किसमें होता है? पूरे चार चैम्बर में से किसमें होता है? थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है यार ये, ऐसा क्वेश्चन पेपर में आपको आने के चांसेस है। आंसर क्या बच्चे? सेनोड राइट ऑरिकल में होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, दिमाग रखिएगा, राइट ऑरिकल में होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार चैम्बर में से एक का क्वेश्चन आता है। पीएच का वाटर, ठीक है, वाटर का पीएच कितना? सात है, आसान है, बिल्कुल न्यूट्रल होता है, उदासीन। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, कमेंट करेगा स्पीड में, जल्दी से स्पीड में कमेंट करेगा। और भाई स्पीड में शेयर भी करो यार एक बारी, बेहतरीन तरीके से जितने बच्चे देख रहे हैं शेयर कर देना जल्दी से, जल्दी से शेयर करिएगा सभी के सभी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
लेड स्टोरेज सेल में कौन सा एसिड यूज होता है? क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर बताएगा, लेड स्टोरेज सेल में कौन सा एसिड यूज होता है? आंसर क्या है? Sulphuric acid. एक और क्वेश्चन देखिए, what is the maximum number of state of matter? ठीक है, आसान है, पांच है, ठीक है, आसान है, पांच है। एक और क्वेश्चन देखिए, which one of the following is the pollution indicator plant? इसमें से कौन सा पॉल्यूशन इंडिकेटर प्लांट है? कमेंट करिएगा क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा कौन सा इसमें से पॉल्यूशन इंडिकेटर प्लांट है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर बताएं, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? बेसिक क्वेश्चन है। अगर आपने थैलोफाइट के बारे में सुना हो, ठीक है, पीएच के बारे में सुना हो, लीचन आपने सुना होगा कहीं ना कहीं, तो आंसर इसका क्या है? लीचन इसका आंसर है। सल्फर डाइऑक्साइड की प्रेजेंट एयर में कितनी है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, सल्फर डाइऑक्साइड की प्रेजेंट एयर में कितनी है ये इंडिकेट करता है लीचन, ठीक है, दिमाग रखिएगा। एक और क्वेश्चन है, water in plant is transported by which of the following? बड़ा बेसिक क्वेश्चन है। अगर ये फूड कहता ना तो मैं फ्लोएम आंसर लगाता, लेकिन ये वाटर बोल गया ना तो मैं आंसर क्या लगा दूंगा? जाइलम लगा दूंगा, ठीक है, दिमाग रखिएगा, जाइलम इसका आंसर है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, बहुत बेसिक क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, शेयर करिएगा इस सेशन को, इस क्वेश्चन आंसर देगा। कौन सा बैक्टीरियल डिसीज नहीं है, ठीक है, मुश्किल नहीं है क्वेश्चन, आसान है, ऑप्शन की वजह से आसान हो गया क्वेश्चन। याद रखना अभी साढ़े नौ बजे भी क्लास है, हमने आज अच्छे खासे क्वेश्चन कर रहे हैं यार, ठीक है, बड़े दिन हो गए अच्छे खासे क्वेश्चन करे हुए, तो हमें आज बल्क में क्वेश्चन करने, छोड़ने नहीं आज क्वेश्चन, ठीक है, दिमाग रखेगा। ये क्वेश्चन देखो, कोई भी क्वेश्चन आसान पता है किस वजह से होता है या मुश्किल किस वजह से होता है, उसके ऑप्शन की वजह से। अब यार ये अस्थमा लिखा और कह रहा है कि भैया कौन सा बैक्टीरिया, यार अस्थमा कभी बैक्टीरियल हो सकता है क्या, ठीक है, बहुत बेसिक सवाल हो गया क्योंकि ऑप्शन आसान है। चंद्रयान टू मिशन लॉन्च किया गया जीएसएलवी एम के थ्री के थ्रू, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। हाँ जी, एन एरोबिक रेस्पिरेशन जिसमें मतलब एयर नहीं होती, उस एन एरोबिक रेस्पिरेशन का कॉमन एंड प्रोडक्ट क्या है, ठीक है, श्वासन का जो अंतिम उत्पादन होता है वो क्या होता है, बड़ा बेसिक क्वेश्चन है यार, ठीक है, दिमाग में रखिएगा। अगर एन एरोबिक रेस्पिरेशन होती है ना, हमारे शरीर में दर्द होती है, ऑक्सीजन ढंग से नहीं मिलता हमें, तो कहने का मतलब है लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होगा जिससे हमारे शरीर में दर्द होती है, ठीक है, दिमाग रखिएगा। अगर आप जिम जाते हो ना, एक ही दम से आप एक्सरसाइज करने लग जाओ, उतना ऑक्सीजन आपको ना मिले, तो बच्चे आपको लैक्टिक एसिड आपके शरीर में प्रोड्यूस होगा। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, enzyme in whose presence glucose and fructose are converted into alcohol, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, वर्थ क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है। इसका एक रेप्लिकेट वर्जन जो कि इससे ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है वो मैं आज के क्विज में डालूंगा। क्विज किस लिए इंपॉर्टेंट है मैं सौ बार ही बता चुका हूं, फ्री है पहली बात, दूसरी बात क्लास का हिस्सा, तीसरी बात अगर जो इधर सीखा क्विज में प्रैक्टिस किया एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा कौन सा है इसमें से एंजाइम है जो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज को कन्वर्ट करता है अल्कोहल में, आसान है, ठीक है, जाइमेज इसका आंसर है। चलिए ये नहीं करना, आसान क्वेश्चन करा चुका हूं ये, ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का answer. Which of the following is the structure and functional unit of kidney? बड़ा सस्ता सवाल हो गया यार ये तो, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम में किडनी है और किडनी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या है, नेफ्रॉन है।
ठीक है। लेकिन गलती हम क्या करते हैं, गलती से न्यूरॉन आ जाता है ना, हम जल्दी जल्दी में न्यूरॉन लगाते हैं, ठीक है। दिमाग रखिए, जल्दी जल्दी में न्यूरॉन नहीं लगाना, जल्दी तब करो जब आप कॉन्फिडेंस हो इस चीज को लेके कि भैया आप ऐसे कर सकते हो, first stable product of photosynthesis आप आंसर लगा दो, ठीक है। ऐसे स्पीड अगर आपकी अच्छी है, ठीक है, दिमाग रखिए, ये मुश्किल क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाँ जी, पहला स्टेबल प्रोडक्ट अगर फोटोसिंथेसिस का बोला जाए तो दिमाग पर रखिएगा फोस्फोग्लाइसरिल एसिड है। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग पर बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी को किसमें एक्सप्रेस करते हैं, बताएं जल्दी से, किसमें, परसेंटेज में एक्सप्रेस किया जाता है। चलिए ये नहीं करना क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर देगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हालांकि ये नाइन्थ क्लास एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ठीक है, नाइन्थ क्लास एनसीईआरटी में एक चैप्टर है, उसका क्वेश्चन है कि सीधा पूछा गया tincture of iodine is the solution of iodine with which of the following, मतलब आयोडीन किसके साथ मिला होता है, ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का। इसमें आयोडीन सोल्यूट होगा, सोलवेंट कौन सा होगा, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? मुश्किल क्वेश्चन लग रहा है, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है और शेयर करिएगा सेशन को, ठीक है। आंसर क्या बच्चे, पोटेशियम आयोडाइड के, पोटेशियम आयोडाइड के अंदर आयोडीन होता है, ठीक है, टिंचर ऑफ आयोडीन की अगर मैं बात करूं, ये म्यूटेशन टर्म किसके द्वारा दी गई, जल्दी से बताएगा, ये जो टर्म म्यूटेशन है ये किसके द्वारा दी गई, बड़ा बेसिक क्वेश्चन है, आंसर क्या है, ह्यूगो डिवराइस के द्वारा ये म्यूटेशन टर्म दी गई, ठीक है, दिमाग रखिएगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, चलिए बड़ा इजी क्वेश्चन, ठीक है। अगर एक नीडल को स्टील की बनी हुई है, ठीक है, उसे मैंने फ्लोट कर रही है अगर पानी में, if it is place in horizontal, कारण क्या होगा, जैसे मतलब पानी है और उसमें ये हॉरिजॉन्टली रखी हुई है, ठीक है, तो ये फ्लोट करेगी, लेकिन अगर मैं इसको नीडल को ऐसे रखता ना तो ये डूब जाती। हॉरिजॉन्टल में फ्लोट क्यों करती है बच्चे, सरफेस टेंशन की वजह से, ठीक है, सरफेस टेंशन ज्यादा होता है क्योंकि एरिया सरफेस ज्यादा है, ठीक है, दिमाग में रखिएगा सरफेस टेंशन तब बढ़ता है जब ये ज्यादा है। अगर मैं ऐसे रखता ना नीडल को तो वो डूब जाती है, ठीक है, कभी ऑब्जर्व करना, लेकिन ऐसे रखो तो नहीं डूबती है, ठीक है, कारण उसका यही है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, sound can not passes through which of the following, question number 29 का आंसर क्या है, साउंड। और बच्चे याद रखना, कल से यानी कि 25 तारीख से अपन लोग क्या है एग्जैक्टली 5 बजे कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं साइंस का, फुल फ्लैश थ्योरी आपको अभी डिटेल में बता दूंगा। Refer code live Aman Unacademy पे क्लास लाइव हो चुकी है और कल से पहली क्लास भी है, बायोलॉजी से स्टार्ट कर रहे हैं। आंसर क्या बच्चे इसका, वैक्यूम में। चलिए, which of the following matter maximum electrical conductivity, आसान है, सिल्वर इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखते हैं इसका answer, S which one of the following does carbon occur in the purest form, carbon किसमें प्योरेस्ट फॉर्म में आता है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, कार्बन की प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी है दोस्त, कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर बताओ, सेशन को शेयर करो सभी के सभी, ए टू जेड बच्चे। आंसर क्या है इसका? Carbon black. अब कोई बच्चा कहे नहीं सर डायमंड है, नहीं सर डायमंड है, तो यार इसका एक क्वेश्चन ना आपको किसमें मिलेगा? क्विज में। अभी 100 क्वेश्चन के बाद एक क्वेश्चन होगा, क्विज में आएगा भाई, बिल्कुल आंसर डायमंड होगा, लेकिन वो क्वेश्चन अलग होगा। क्वेश्चन को पढ़ लेना, ठीक है, दिमाग रखेगा। प्योरेस्ट फॉर्म में नेचर की बात हो रही है, ठीक है, दिमाग रखेगा। देखते हैं एक और क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। ये नहीं करना किसका साइंटिफिक नाम स्पाइडर मंकी करते रहिएगा, रिवाइज एकदम देखिएगा। Enzyme catalyst is an example of which of the following. Enzyme catalyst किसका उदाहरण है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। एंजाइम कैटलिस्ट किसका उदाहरण है? क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर क्या है? बड़ा इजी क्वेश्चन है यार। एंजाइम कैटलिस्ट किसका उदाहरण है? बेसिक क्वेश्चन, ये हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट का उदाहरण है, ठीक है। हेट्रोजीनियस, हेट्रोजीनियस का क्यों? क्योंकि ये ना रिएक्शन में मिक्स नहीं होता। हेट्रो का मतलब जो मिक्स नहीं होता, होमोजीनियस होता मिक्स हो जाता। एंजाइम कभी भी रिएक्शन में मिक्स नहीं होता, इसलिए हम इसे हेट्रोजीनियस कैटालिसिस कहते हैं, ठीक है। अपना काम करने के बाद ये रिएक्शन से अलग हो जाता है, रासायनिक प्रक्रिया से अलग हो जाता है। एक और क्वेश्चन देखिएगा भाई, जो भी कंप्लीट साइंस थ्योरी में पढ़ना चाहता है, कल से कोर्स स्टार्ट है अनअकैडमी पे। मैं 25 तारीख से पहली क्लास है बायोलॉजी की 5 बजे, ठीक है। Refer code live Aman use कर लो। अगर आप इस कोर्स में जुड़ते हैं ना, वर्थ कह रहा हूं कि रेलवे का एग्जाम क्लियर होके रहेगा, ठीक है, दिमाग रहेगा। वर्थ है इस चीज की, जो बोला है वो होगा, ठीक है, दिमाग रहेगा। बहुत सारे बच्चों का सीएचएसएल में अच्छा परफॉर्मेंस आ रहा है कोर्स की वजह से, ठीक है। जेनरा प्लांटरम की अगर मैं बात करूं, किसके द्वारा लिखी गई? लेनेकस के द्वारा। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। A hard coal containing little volatile metal, मतलब अच्छी क्वालिटी का कोल है, ठीक है, वोलेटाइल मेटल थोड़ा सा कम है, ठीक है, अच्छी क्वालिटी का कोल है। आंसर क्या है? एंथ्रासाइट। ये एंथ्रासाइट ही किसमें कन्वर्ट होता है? डायमंड का कन्वर्ट होता है। कोई बच्चा कहना कि सर कोल अच्छा वो होता है जिसकी हीट ज्यादा होती है, दिमाग को रखेगा, जो वोलेटाइल होता है ना वो कोल इतना अच्छा भी नहीं होता, वो थोड़े कम लेवल पे होता है, ठीक है। जो डायमंड में कन्वर्ट हो सकता है ना, एंथ्रासाइट के बाद ही डायमंड बनता है, ठीक है, दिमाग को रखिएगा, this is the best quality of coal, ठीक है। Root hair arises from which of the following, comment करेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। रूट हेयर किससे अराइज होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इस क्लास में जब भी आओ जोश में आओ, ठीक है भाई, ठीक है। एपिडर्मिस इसका आंसर है, बड़ा बेसिक क्वेश्चन है। अगर मैं ये देखूं और मैं ये ना लगाऊं ना तो टाइम वेस्ट कर रहा हूं, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूं, टाइम वेस्ट। अगर मैं ये देख के ये ना लगाऊं पूरी एक्सप्लेनेशन भी दूं तुम्हें, ठीक है, दिमाग रहे और मैं करने नहीं वाला वो, ठीक है। बताएं इस क्वेश्चन का, अच्छा क्वेश्चन है, मुश्किल क्वेश्चन है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है और सेशन को शेयर करिएगा। क्या है इस क्वेश्चन का answer? Which among the following is not a function of sympathetic nerves in automatic nervous system, ठीक है। सिंपैथेटिक नर्व का कौन सा फंक्शन नहीं है ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम में, ठीक है। अब ये इधर लिखा हुआ कॉन्ट्रैक्ट यूरिनरी ब्लेडर, क्या ये फंक्शन है?
दिमाग पर रखिएगा ये फंक्शन नहीं है, ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम का ये फंक्शन नहीं है। यूरिनरी ब्लेडर हमारे कंट्रोल में होता है, सिंपल सी बात है, ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम का फंक्शन नहीं है, ये हमारे कंट्रोल में होता है, ठीक है। हमारा ऐसा नहीं कि मतलब समझ रहे हो ना, मैं आप इसको उदाहरण देने लगूंगा तो थोड़ा ज्यादा मे बी वल्गर चला जाए, ठीक है, उदाहरण समझ जाना, ठीक है। यूरिनरी ब्लेडर हमारे कंट्रोल में होता है, ठीक है, ऐसे ही ऑटोमेटिक काम नहीं होता वहां पे। Sliding friction is dash from the static friction, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बच्चे ये स्लाइडिंग है और ये सिंपल है भाई, स्लाइडिंग में तो चीजें नीचे जल्दी आएंगी, ठीक है, तो भैया ये तो कम होना चाहिए ना। Sliding friction is always smaller than the static friction, ठीक है, क्योंकि नीचे अगर मैं स्लैंट लेके जाऊं ना किसी चीज को, जल्दी नीचे जाती है, ठीक है। किसी के घर के आगे थड़ी होती है ना, वो कुछ में बचपन में बस यही काम किया होगा, समझ रहे हो क्या किया होगा। फादर ऑफ रेडियो एक्टिविटी, जल्दी से बताएगा, who is known as the father of radioactivity, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक। बच्चे हर एक में मिलता है, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो या डिफेंस, मैं हर एक में कोर्स रखे हुए हैं और सभी में कल से ही लाइव कर रहा हूं 25 तारीख से, ठीक है। कभी भी मैं ऐसा नहीं कहता पीछे का कोर्स पढ़ लो, लाइव कराता हूं तब बोलता हूं, ठीक है। अगर मैं एक महीने बाद कोर्स लाइव लेके आऊं ना तभी बोलूंगा कि आप मेरा कोर्स लीजिए, ठीक है। अब लेके आया हूं कल से, तो लाइव ही पढ़ने में इंटरेस्ट आता है, क्योंकि मैं पढ़ाता हूं ऑर्गेनिक तरीके से, जिसमें आपको लाइव चीजों में बहुत मजा आएगा और बहुत बेनिफिट होगा। आंसर क्या है इसका, ठीक है, आसान है, बैक्टीरियल। भाई मैं ये देख के आंसर लगा दूंगा हेनरी बैक्यूल, ठीक है, दिमाग पर सिंपल सी बात है। प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन, अब देखो यार जो मैं कहता ना किस में आएगा वो इधर ही आ गया। अब कह रहा है प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बन, कहीं पे कार्बन ब्लैक दे रखा है, कहीं पे कार्बन ब्लैक दे रखा है, कहीं पे नेचर में लिखा हुआ है, कहीं नहीं लिखा ना, आंसर डायमंड है, ठीक है। दिमाग रखेगा आंसर क्या है, डायमंड है। क्वेश्चन यहीं पे खेलते हैं, पता है इस क्वेश्चन का answer. A substance which alter the rate of reaction, किसी भी रासायनिक प्रक्रिया में कितनी तेजी आएगी, कितना वो धीरे होगा, वो कौन सा सब्सटेंस चेंज करता है, जल्दी से बताएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से कमेंट करेगा, ठीक है। सब्सटेंस कौन सा है, आंसर क्या है बच्चे, कैटलिस्ट है, उत्प्रेरक जो है ये बदलाव लेके आता है, ठीक है, दिमाग को रखिएगा। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताएगा। ओजोन लेयर, जब भी ओजोन लेयर आए तो मैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लगा दूं, ज्यादा टाइम ना लूं, ठीक है, दिमाग को रखेगा। वैसे तो हमने इन इसके अलावा किसी और प्रोटोकॉल के बारे में सुना भी नहीं, अपनी मर्जी से इन्होंने, ठीक है, ऑप्शन लगा दिए, ठीक है। चलिए ये नहीं करना, वैसे इसका आंसर लिफाई है, मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा बिकॉज मैंने 100 बार ये क्वेश्चन को कराया, ठीक है, लिफाई इसका आंसर है, ठीक है। मैं कोई क्वेश्चन छोड़ रहा हूं इसका मतलब ये नहीं कि मुझे आता नहीं है, मैं इसलिए छोड़ रहा हूं कि मे बी वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है और वो आपका टाइम वेस्ट कर सकता है। This question is not at all important, simple सी बात, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट होगा उसमें मैं अच्छा खासा टाइम दूंगा। जल्दी से देखो, which of the following does not have any effect on the velocity of sound. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं कि भाई इसमें से किसका वेलोसिटी ऑफ साउंड पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बताएं क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर क्या है, ठीक है, किस किसका इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, प्रेशर का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता वेलोसिटी ऑफ साउंड पे, ठीक है, दिमाग रखिएगा, वेलोसिटी ऑफ साउंड पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता प्रेशर का, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए बच्चे, याद रखना आपको एक चीज जरूर करनी है, क्विज दोगे ना अभी 100 क्वेश्चन के बाद, उसके बाद प्रोफाइल फॉलो कर लेना। कल करंट अफेयर नहीं होगा, क्लास कल सुबह 10 से 12 होगी और हिस्ट्री के क्वेश्चंस होने वाले हैं, ठीक है। Petroleum is a mixture of which of the following, petroleum किसका मिक्सचर है? क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर आसान है, हाइड्रोकार्बन्स का। नहीं करना, करा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, करा हुआ क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन करा हुआ, ठीक है। एस्बेस्टोस का क्या है, कंपाउंड नेम बताइएगा जल्दी से, शेयर करिएगा सेशन को, कंपाउंड नेम बताइएगा, एस्बेस्टोस का कंपाउंड नेम क्या है, जल्दी से बताइएगा एस्बेस्टोस का कंपाउंड नेम क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर बताएं। यार याद रखना कल सुबह भी मैंने एक यूट्यूब पे क्लास रखी है <laughs> 8 बजे, ठीक है। वैसे ये धोखा हो सकता है कल सुबह का 8 बजे, लेकिन मैंने रखी है तो रखी है, आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। 8 बजे क्लास लेनी है यूट्यूब पे सबने, ठीक है, सुबह 8 बजे, रात को तो कल भी होगी लेकिन सुबह 8 बजे भी रखी है भाई क्लास, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब रखी है तो आइएगा जरूर यार। कैल्शियम मैग्नीशियम सिलिकेट इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, Who among the following proved that, किसने ये प्रूव किया था bacteria don't originate by spontaneous generation, bacteria spontaneous generation से नहीं प्रोड्यूस होता, जल्दी से बताएं, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे? बच्चे जब आप एक कोर्स लेते हो ना, बहुत छोटा सा सवाल पूछा बच्चे ने, जैसे आपने मेरा साइंस का कोर्स लिया, याद रखिएगा इस रेफर कोड से लाइव अमन से लेने के बाद साइंस के साथ आपको मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश जिस भी एग्जाम की तैयारी हो उसका फुल फ्लेज कोर्स मिलता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ साइंस मिलेगी उसी के लिए आप पैसे पे करोगे, पूरा रीजनिंग इंग्लिश बस कल से जुड़ेंगे तो आपको जब तक आप कोर्स लेते हो ना सारे सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, सभी टीचर से पढ़ सकते हो, ठीक है। अनअकैडमी का एक ये बेनिफिट बहुत अच्छा है। आंसर क्या, पेस्चर इसका आंसर है। Which one, नहीं तो अदर हम कई और कोर्स लेते हैं ना तो हमें एक ही टीचर मिलता है, उससे पढ़ना और सब कुछ उसी से पढ़ना है। जब आपको हिंदी पढ़ा दे, इंग्लिश पढ़ा दे, मैथ पढ़ा दे, सब कुछ पढ़ा दे, ठीक है, दिक्कत हो जाती है ऐसे में, ठीक है। Which one of the following is a lubricant, answer क्या ग्रेफाइट इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन आंसर क्या बताएं, इस क्वेश्चन का answer. Which one of the following commonly use in pulp bleaching industry, paper industry में पल्प और ब्लीचिंग के लिए क्या यूज किया जाता है, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इस क्वेश्चन का, आंसर क्या हाइड्रोपरोक्साइड। भाई कल भी रात को क्लास होगी, 8 बजे वाली क्लास होगी, बस मैंने कल सुबह एक एक्स्ट्रा क्लास लगाई, याद रखना रात को 8 बजे जो क्लास होती है, आप रात को दोबारा जीके विद aman sir कल रात को भी सर्च करोगे ना, मेरी क्लास लाइव मिलेगी। मैंने बस एक एक्स्ट्रा क्लास रखी है जो कि सुबह होने वाली है, और वो मैंने इसलिए रखी है कि आपको मैं ये बता सकूं कि हमारा हिस्ट्री की भी क्लास है बेहतरीन, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ब्रायोफाइट्स को क्या कहा जाता है? प्लांट किंगडम का एम्फीबियंस कहा जाता है, क्योंकि ये पानी और जमीन दोनों पे, ठीक है।
समझ रहे हो? ये क्लास है कल सुबह दस बजे भी, ठीक है, Unacademy पे कल सुबह दस से बारह, ठीक है, फ्री क्लास है, बेहतरीन होगी, पांच सौ क्वेश्चन करेंगे। हाँ जी, कौन सा इसमें से बैक्टीरिया है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है? कौन सा बैक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है? बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। हमने अगर ऐसा क्वेश्चन देख के एजोटोबैक्टर जल्दी से ना लगाया ना तो हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं। Unit of thrust, thrust is a force, force is equal to newton, ठीक है, thrust is a type of force और फोर्स की यूनिट न्यूटन, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए। कौन से प्रिंसिपल पे हाइड्रोलिक लिफ्ट काम करती है? जल्दी से बताइए कौन से प्रिंसिपल पे हाइड्रोलिक लिफ्ट काम करती है। अच्छे क्वेश्चन करा रहा हूं, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है? पास्कल लॉ पे एक और क्वेश्चन देखिएगा। सैफरन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार, ठीक है। प्लांट के कौन से पार्ट में से सैफरन मिलता है? बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। प्लांट के कौन से पार्ट में से सैफरन मिलता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जल्दी से बताएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। बच्चों मैंने बता रखा है सैटरडे का क्विज देना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जोश में दीजिएगा सैटरडे का क्विज, सौ क्वेश्चन होते ही कराऊंगा। सिग्मा इसका आंसर है, ये नहीं करना, ठीक है। चलिए, dimension of which of the following same as impulse, आसान है, ठीक है, मोमेंटम का। हाँ जी, अमाउंट ऑफ, देखिए जब हम पानी को साफ करना होता है ना, हम क्या यूज करते हैं? क्लोरीन, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, ठीक है। उसके बाद कुछ क्लोरीन पानी में रह जाता है, उस पान उस क्लोरीन को हम क्या कह दें, ठीक है। The amount of chlorine everywhere in water after the disinfection is called residual chlorine, ठीक है। आंसर क्या है? रेजिडुअल क्लोरीन, ठीक है। The sexual reproductive organ of this, ठीक है, छोड़ेंगे, ऐसे क्वेश्चन खतरनाक हो जाते हैं, ठीक है, और आप ज्यादा देर तक याद भी रख सकते हैं मेरे दोस्त, ठीक है, दिमाग रखिए इस क्वेश्चन का आंसर है। हाँ जी, name an inert diatomic gas which is neither combustible और हेल्प भी नहीं करता, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, ना तो पीऊंगा ना पीने दूंगा, मतलब कहने का मतलब ना कंबस्ट करूंगा ना करने दूंगा, ठीक है, अच्छा इंसान है। आंसर क्या है? नाइट्रोजन, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, आंसर क्या है, ठीक है। देखते हैं एक और क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चे, ये नहीं करना, करा हुआ क्वेश्चन है, ये भी करा हुआ क्वेश्चन छोड़ेंगे। Cell are the building block of life, similarly amino acid, देखो जैसे सेल हमारे शरीर को बनाते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है, बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ है, वैसे ही अमीनो एसिड किसे बनाता है दोस्त? अमीनो एसिड किसे बनाता है? प्रोटीन को बनाता है। एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following does not come under Panthera genus, ठीक है, ये तो भैया दिख रहे हैं मेरे को राजघराने घर के, ठीक है, लोयन लेपर्ड और टाइगर, और ये मुझे थोड़ा सा अलग ही दिखाई दे रहा है बेचारा मासूम सा। डोमेस्टिक कैट, ठीक है, ये नहीं है भैया पैंथेरा जेनस का। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। मान लीजिए एक सरफेस है, ठीक है, एक सरफेस है, उस पर एनर्जी पड़ी, ठीक है, लाइट एनर्जी पड़ी, ठीक है, लाइट पड़ी और वो इस एंगल पे रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, और दोबारा एक और पड़ी जिसका एंगल थोड़ा ज्यादा था। याद रखिएगा energy in reflected light is increase with increase in angle, जितना एंगल इंक्रीज होता ना उतनी एनर्जी इंक्रीज होती है। याद रखिएगा रिफ्लेक्टेड लाइट में बहुत बेसिक सा फंडा है, जितना एंगल इंक्रीज होगा उतनी जो है एनर्जी इंक्रीज होगी, बेसिक फंडा, बिल्कुल बेसिक, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा, ठीक है। Which one of the following is एबनॉर्मल कंस्टिट्यूएंट ऑफ यूरिन, बड़ा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। एबनॉर्मल पूछा है कि मतलब ये बेसिकली नहीं होता, ठीक है, दिमाग रखे बेसिकली नहीं होता। हाँ जी, एनोस्मिया इज व्हाट, जल्दी से बताएगा what is anosmia, question number 68 का आंसर बताएं, व्हाट इज एनोस्मिया। और यार शेयर करो सेशन को सभी के सभी, एनोस्मिया का मतलब भी बताओ साथ के साथ। 68 क्वेश्चन का आंसर, एनोस्मिया क्या है बच्चे? Loss of sense of smell, ठीक है, हमारी जो ठीक है स्मेल की जो सेंस होती है वो खत्म हो जाती है एनोस्मिया की कंडीशन में, ठीक है। अभी ये क्लास होगी दोस्त साढ़े नौ बजे जो क्लास होती है ना, ठीक है, दिमाग को रखिएगा, साढ़े नौ बजे जो क्लास होगी ना, MP3 song Suresh dear <laughs> क्या कितना तेज चल, धीरे चल रहा हूं मेरे दोस्त, बहुत धीरे चल रहा हूं, कंप्यूटर इससे तेज पढ़ाता है, ठीक है। और क्या बोलते हैं, पेपर में भी पढ़ना पड़ता है इससे तेज, ठीक है, पेपर में टाइम का पता नहीं चलता, जितनी प्रैक्टिस अभी कर लोगे उतना ही बढ़िया स्पीड, स्पीड हमें सबको सब कुछ आता है, ठीक है, सबको सब कुछ आता है, कोई बड़ी हाई फाई साइंस नहीं है, सबको आता है। कितनी स्पीड में आता है ये मैटर करता है, कितनी एक्यूरेसी आता है ये मैटर करता है। स्पीड और एक्यूरेसी पे टारगेट करो। ज्ञान इस समय, इस आज के दौर में एग्जाम में सबके पास ज्ञान है, स्पीड और एक्यूरेसी बहुत कम के पास है, ठीक है, दिमाग में स्पीड और एक्यूरेसी बहुत जरूरी, ठीक है। Resin is a product of which of the following coniferous trees जो है उनका, ठीक है, दिमाग रखिएगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, प्लांट वाटर रिलेशनशिप में ये जो सिंबल है ये किसे रिप्रेजेंट करता है, जल्दी से बताएगा। प्लांट वाटर रिलेशनशिप में, ठीक है, मतलब बताओ पानी और पेड़ का भी रिलेशनशिप हो रहा है आजकल, ठीक है, बताइए सिंबल जो है किसे रिप्रेजेंट करता है, वाटर के पोटेंशियल को रिप्रेजेंट करता है, किसको, वाटर के पोटेंशियल को रिप्रेजेंट करता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताए इस क्वेश्चन का आंसर। और भाई जितने बच्चे देख रहे हैं कंटिन्यूटी बनाए रखना, अगर आप इसके बाद क्विज करते हो ना आपको तभी बेनिफिट है मेरी क्लासेस का। मैं आपको रियलिटी बताऊं, मेरी क्लासेस का बेनिफिट तभी है जब आप इसमें क्विज भी कर रहे हो, ठीक है, फिर आपको ना मतलब 500% प्रतिशत एफिशिएंसी आपकी बढ़ेगी, ठीक है, इतनी गारंटी है, लेकिन क्विज करने के बाद, ठीक है। आंसर क्या है, आंसर क्या बच्चे, temperature at which the catalyst activity has maximum work, सबसे बेहतरीन काम करता है कैटलिस्ट, ठीक है, ऑप्टिमम टेम्परेचर पे। एक और क्वेश्चन देखिएगा, alcoholic fermentation is brought about by the action of which of the following, ठीक है, बताएं। क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा मुश्किल है, कैसे मुश्किल है वो अभी मैं बताऊंगा, पहले क्वेश्चन का आप आंसर दीजिए, पहले आप आंसर दीजिए, उसके बाद मैं बताऊंगा कि क्या इसमें गलत हुआ और आपके क्विज में इसका कौन सा भाई आने वाला है जो क्या है और मुश्किल होगा क्वेश्चन। जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, कमेंट करिएगा। ठीक, क्विज में 50 क्वेश्चन का उठा रहा हूं, क्विज में 50 क्वेश्चन को उठा रहा हूं, ये तो आपको बहुत बेनिफिट करेगा, इतना आपको भी पता है, ठीक, क्विज आपको 100% बेनिफिट करता है। इसका आंसर जीस्ट है, इसका आंसर जीस्ट है। लगाने वाले इसका आंसर कार्बन डाइऑक्साइड भी लगा रहे हैं, क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि उन्होंने पूरे क्वेश्चन को पढ़ा ही नहीं, या तो गैस अपना एक्स्ट्रा लगा लिया। भाई एक्शन ऑफ गैस अगर दिया होता ना तो मैं कहता कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, दिमाग में एक्शन ऑफ गैस दे रखा कहीं में नहीं दे रखा। एक और क्वेश्चन देखिए, क्वालिटी ऑफ साउंड किस पे डिपेंड करते हैं, जल्दी से बताइएगा। क्वालिटी, साउंड की क्वालिटी किस पे डिपेंड करते हैं, जल्दी से बताइएगा। साउंड की क्वालिटी किस पे डिपेंड करती है, कमेंट करिएगा, ठीक है। किस पे डिपेंड करती है, वेव फॉर्म पे डिपेंड करती है। बहुत बेसिक है, जितना प्यारा वेव फॉर्म होगा उतना ज्यादा साउंड अच्छी आएगी, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखें, बॉडी में डिफेंस मैकेनिज्म, ब्लड का कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि डिफेंस मैकेनिज्म का काम करता है, ठीक है, सुरक्षा तंत्र का काम करता है, व्हाइट ब्लड सेल करते हैं, व्हाइट ब्लड सेल करते हैं। बड़ा बेसिक क्वेश्चन हो गया। हाँ जी, which of the following is emitted in beta decay process? Beta decay process में क्या चीज एमिट होती है? अब ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा मुश्किल है भाई, ऐसा क्वेश्चन आता ना बहुत ज्यादा मुश्किल है। अगर आपको ऐसी चीजें पढ़नी है ना विद द कोर्स, ठीक है, रेफर कोड यूज करो। कल से मैं कोर्स स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है, 25 अक्टूबर से, ठीक है, 25 अक्टूबर से, क्वेश्चन नंबर 75, ठीक है। और मंडे से आपके लिए एक अवार्ड सीरीज भी स्टार्ट करूंगा मैं, अवार्ड सीरीज भी रहेगी आपके लिए, ठीक है। मैं आपको कल की क्लास में बताऊंगा अवार्ड सीरीज, ठीक है, दिमाग रहेगा अवार्ड सीरीज, ठीक है। चलिए आंसर क्या इसका, इलेक्ट्रॉन पोस्ट्रॉन दोनों के दोनों इसमें से प्रोड्यूस होते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, हाँ जी, पानी के हार्डनेस को टेस्ट करने के लिए हम कौन सा मेथड यूज कर सकते हैं? पानी की हार्डनेस को टेस्ट करने के लिए हम इसमें से कौन सा मेथड यूज कर सकते हैं? आंसर क्या है कि भैया वो झाग बना रहा है कि नहीं, अगर सोप के साथ झाग बना रहा है तो हार्ड वाटर है, ठीक है, दिमाग में सिंपल सी बात है, ठीक है, दिमाग रखे झाग नहीं बना रहा तब। Which one of the following medicine is used for the treatment of plague, ठीक है, प्लेग ट्रीटमेंट में स्ट्रेप्टोमाइसिन यूज होता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, 22 क्वेश्चन बचे हैं, अच्छे हैं 22 के 22 क्वेश्चन। बताइए क्वेश्चन नंबर 78 का आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 78 का आंसर क्या है? इजी क्वेश्चन है, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है ये। कह रहा है RNA is the genetic material of most of the virus, तो यार बिल्कुल गलत है, ठीक है। DNA is the genetic material of all the virus, DNA होता ही नहीं है। RNA is the genetic material of all the virus, ठीक है, ऐसा भी नहीं है। DNA is the genetic material of most of the organism, बिल्कुल सही है, ठीक है, दिमाग में बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। DNA is the genetic material of all of the virus, most of the virus, ठीक है, organism. White phosphorus cold water में रखते हैं, सवाल पूछा गया व्हाट इज इट, ठीक है। चलिए आंसर क्या है बच्चे इसका, दिमाग रहे पी फोर, ठीक है, पी फोर, ठीक है। दोस्त मैं कभी भी ऐसा नहीं करूंगा कि ये अमेज़न का गिफ्ट कूपन और ये सब करने वाला हूं, ठीक है। I will provide you that will benefit you, ठीक है, something like related to education itself, ठीक है। It can be a book और इट कैन बी एनीथिंग, ठीक है, it can neither be Amazon coupon और एनीथिंग, ठीक है। Hertz is the unit of which of the following, answer क्या है? फ्रीक्वेंसी इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाँ जी, Shorea lactucaria is the scientific name of which of the following. 81st question का आंसर क्या है? क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? 81st क्वेश्चन का आंसर क्या है?
सोरिया लैक्ट्रेडिया किसका साइंटिफिक नेम है? लिजर्ड का है, ठीक है, आपकी फेवरेट, ठीक है। Stainless steel is what? Basic, मिश्रित धातु, ठीक है, मिश्रित धातु। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा, ठीक है। Name the first enzyme that mix with food in the digestive tract, ठीक है, कल बताता हूं आपको वैसे, ठीक है, ठीक है, टू बी वेरी सीरियस कल बताता हूं, ठीक है। Let's see किसके अंदर कितना दम है, कितने आंसर सही कर सकता है। Name the first enzyme that mix with food. लेकिन आज क्विज प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि सारा क्विज पे डिपेंड करता है कि हम क्या करने वाले मंडे से, ठीक है, क्विज पे डिपेंड करता है, तो क्विज आज ही प्रैक्टिस कर लेना, कहीं आप मिस ना कर दो, ठीक है, दिमाग रखेगा, ठीक है। आंसर क्या बच्चे, मैं इतना फास्ट ले रहा हूं भाई, मेरे से ज्यादा फास्ट होगा कंप्यूटर और मेरे से ज्यादा टाइम निकलेगा स्पीड में। हमें एक्सपीरियंस है, एक एग्जाम ही ऐसा टाइम है जिस समय हमें टाइम ही नहीं मिलता, हम अपनी पलक भी झपकाएं ढंग से, ठीक है, दिमाग में रखेगा, ठीक है। प्रेशर जो होता है ना वो टाइम को एग्जैक्टली, मतलब टाइम बहुत छोटा नजर आता है यार जब एग्जाम होता है, ठीक है, इसलिए कह रहा हूं स्पीड बढ़ाओ अपनी, ठीक है। अमाइलेस इसका आंसर है, बड़ा आसान क्वेश्चन था, ठीक है। स्टार्च को करता है ये। Person who is colour blindness can not distinguish between which of the following, red और ग्रीन। और इसका एक और एग्जांपल, एक और क्वेश्चन देखिए, पहले ये पंद्रह क्वेश्चन कर लो, क्विज आज प्रैक्टिस कर लेना दोनों क्लास में, अभी साढ़े नौ बजे वाली क्लास में भी क्विज प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि हम कल से एक चीज करने वाले हैं, मैं आपको कल बताऊंगा, जहां पे भी आप मुझसे जुड़े हो वहां पे भी बता दूंगा, ठीक है। हम पूरा नेक्स्ट पूरा वीक हम बेहतरीन एक मतलब कंपटीशन करने वाले हैं, बेहतरीन कंपटीशन जिसे कहते हैं, ठीक है। और उसमें कुछ अवार्ड्स भी रखेंगे अच्छे खासे, जिससे आपको भी इंटरेस्ट आए और आप भी अच्छे तरीके से कंपीट करो, बेनिफिट भी होगा आपको। With gas is filled with balloon, answer क्या है? हीलियम। एक और क्वेश्चन देखिएगा, फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर, इसमें से कौन सा फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है? अब इधर ये भी लिखा है, ये भी लिखा है, याद रखिएगा ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, गलती से बोस आइंस्टीन को फोर्थ मत कर देना, this is fifth and this is fourth, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना, आसान क्वेश्चन है, करा हुआ है। Organism that use light to prepare food are known as what, बड़ा बेसिक क्वेश्चन हो गया यार ये तो, ठीक है। लाइट प्लांट यूज करते हैं, दे आर ऑटोट्रॉप, जो अपना खाना खुद बनाते हैं, सिंपल सी बात है, बचपन में ये पढ़ा होगा टेंथ क्लास में, ऑटोट्रोपिक और ये सब चीजें, ठीक है, हेटेरोट्रोपिक ऑटोट्रोपिक, अपना खाना खुद बनाते हैं। In which of the following organ Bowman capsules are found, ठीक है। देखो यार मैं जल्दी क्यों पढ़ाता हूं, मैं स्पीड में क्यों पढ़ाता हूं कि आप जितना स्पीड में पढ़ोगे ना उतना कंसंट्रेटेड रहोगे। जितना आप क्या करोगे ना कि मैं यार बड़ा धीरे पढ़ता हूं, यार तुम उतने धीरे पढ़ने में ना आधे टाइम तो सोचोगे अरे यार ये काम रह गया, वो काम रह गया, उससे बात नहीं करी, इससे बात नहीं करी, उसका रिप्लाई नहीं दिया मैंने, ठीक है। यार तुम्हें रिप्लाई देना जरूरी है कि पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो ये माइंड में से चीजें अपने आप निकल जाती है, समय नहीं बचेगा तो लाओगे कैसे दिमाग में, इसलिए कहता हूं खुद भी जब पढ़ो तो स्पीड में पढ़ो। बोमन कैप्सूल जो है किडनी का पार्ट है, न्यूरॉन, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नेफ्रॉन सॉरी, ठीक है।
Common name of sodium bicarbonate, answer क्या, बड़ा आसान, baking soda. Which one of the following is a coal, not a coal variety, ठीक है, dolomite is not a coal variety, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, जर्मन सिल्वर में क्या क्या होता है? सिल्वर कभी भी नहीं होता, ठीक है, तो कॉपर, जिंक और निकल इसका आंसर है, ठीक है, कॉपर, जिंक और निकल इसका आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए, ये क्लास साढ़े नौ बजे होगी, लेकिन पहले आज क्विज अटेम्प्ट कर लेना, ये नहीं करना क्वेश्चन। छह क्वेश्चन बचे हैं, इसके बाद क्विज अटेम्प्ट करो हर एक बच्चा, उसके बाद साढ़े नौ बजे भी आओ क्लास लो, उसके बाद क्विज अटेम्प्ट करो। आज क्विज सीख लो अटेम्प्ट करना, क्योंकि हम कल से कंपटीशन भी स्टार्ट करने वाले हैं हमारी आठ और साढ़े नौ बजे वाले क्लास के क्विज में, ठीक है। दिमाग से सिंपल सी बात है, ठीक है। ये स्टार्टिंग में हो गया था क्वेश्चन कि सेनोड कुछ में होता है, राइट और एसएल में होता है, स्टार्टिंग में क्वेश्चन हो गया था। Bird usually have single what, बताइएगा बर्ड्स में यूजुअली सिंगल क्या होता है, कमेंट करिएगा क्या होता है सिंगल, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। सिंगल क्या होता है बच्चे, बड़ा आसान है, ओवरी, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, नहीं करना। विच, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, which of the following is correct definition of bacteriophage, bacteriophage की करेक्ट डेफिनेशन क्या है, ठीक है। बस तीन क्वेश्चन के बाद क्विज का कोड आपके सामने होगा, तीन क्वेश्चन के बाद प्रैक्टिस कर लो आज, क्योंकि हमें संडे से कंपटीशन करना है। कंपटीशन में आपको बहुत बेनिफिट होने वाले, कॉइन्स तो मिलेंगे मिलेंगे, उसके अलावा बहुत कुछ है, ठीक है। और आपकी नॉलेज तो ऑब्वियसली बढ़ेगी, कॉन्फिडेंस ऑब्वियसली बढ़ेगा। ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर दे, ठीक है, दिमाग रखिएगा। ओशन का कलर नीला दिखाई देता है किस वजह से? स्कैटरिंग की वजह से। बेसिक क्वेश्चन है ये तो, ठीक है, स्कैटरिंग का इफेक्ट पड़ता है। What is, दो क्वेश्चन बचे हैं, जल्दी से कर लो, उसके बाद क्विज दूंगा। उसके बाद क्विज करने के बाद साढ़े नौ बजे दोबारा GK with Aman sir search करेगा यूट्यूब पे और डायरेक्टली आ जाएगा जीके की क्लास पढ़ने के लिए। दो सौ क्वेश्चन करेंगे आज हम जीके की क्लास में साढ़े नौ बजे। पहले क्विज करना फिर करना, ठीक है। ऐसे ही आठ से साढ़े दस डेली चलेगा पांच दिन। उसके बाद मैं मॉक सीरीज स्टार्ट कराने वाला हूं। Motion which repeat itself regular interval में जो रिपीट करता है, ठीक है, उसे हम पीरियोडिक, पीरियोडिक टेबल, ठीक है, दिमाग को रखेगा। एक और क्वेश्चन देखिए, डायमंड ग्रेफाइट से हार्डर है किस वजह से? यार स्ट्रक्चर की वजह से। किस वजह से? स्ट्रक्चर की वजह से हार्डर है, ठीक है। अगर मैं बोलूं डायमंड का स्ट्रक्चर अलग है ऑब्वियसली, ठीक है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर अलग है इस वजह से, ठीक है, ये स्लिपरी स्ट्रक्चर है, इसका डायमंड का हार्ड स्ट्रक्चर होता है इस वजह से। तो बेसिक क्वेश्चन था हमारा, हुआ क्वेश्चन खत्म। ये हमारे इसका कोड आप सभी के सामने six nine eight three seven three, ठीक है, six nine eight three seven three. अभी इस क्विज को अटेम्प्ट कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, आपको आज और कल में से प्रैक्टिस कर लेना, जिससे कि आप कल के कंपटीशन में, उसके बाद पूरे वीक का जो कंपटीशन होगा उसमें हिस्सा ले सको। पहली बात तो अगर आपने इसे नहीं किया ना तो आप क्या है, प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा क्या बोलते हैं, दिलचस्पी नहीं ले रहे, और प्रिपरेशन में दिलचस्पी नहीं ले रहे तो यार आपके ऊपर कोई भी कमीशन भी दिलचस्पी नहीं लेगा। याद रखना, सिलेक्शन के लिए जरूरी है, ठीक है। फ्री है, आपको अनअकैडमी ऐप ओपन करना है, अभी दो मिनट में स्टार्ट करा रहा हूं, उसमें ज्वाइन की उस पर क्लिक करना है और ये कोड लगाना है, ठीक है। रैंकिंग मिलेगी इसमें, रैंकिंग से आप बच्चे क्या कर सकते हैं, कॉइन क्रिएट कर सकते हैं। कॉइन्स का आपको बहुत बेनिफिट होता है बहुत सारी जगह पे। अब ये ज्वाइन किसका ऑप्शन कैसे आएगा, ठीक है, ज्वाइन किसका ऑप्शन कैसे आएगा, आप बच्चे अनअकैडमी ऐप पे मेन टैब पे क्लिक करिए, उस पे प्लस पे जाए, प्लस पे क्लिक करें। जब बच्चे प्लस पे क्लिक करते हो ना, टेस्ट का ऑप्शन आएगा आपको। किसका ऑप्शन आएगा, टेस्ट का ऑप्शन आएगा, ठीक है, दिमाग रखिएगा, टेस्ट का ऑप्शन आएगा। टेस्ट को क्लिक करते ही ये क्रिएट हो जाएगा ज्वाइन किस, इस पे ये कोड लगा देना, ठीक है। हर एक बच्चा पहुंचो, ठीक है, दिमाग में रखिएगा सक्सेस का मंत्र क्या है, लगे रहो, ठीक है, दिमाग में रखिएगा, लगे रहो जब तक हो ना जाए, समझ रहे हो, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा इस चीज को, सक्सेस का एक ही मंत्र है, डू, ठीक है, जब तक नहीं होता, ठीक है। मेन टैब प्लस पे क्लिक करो, टेस्ट पे क्लिक करो, ज्वाइन किसका ऑप्शन आएगा उस पे ये कोड लगाओ, फ्री ऑफ कॉस्ट है। जल्दी से दो मिनट दे रहा हूं, दो मिनट में क्विज स्टार्ट करा दूंगा, ज्यादा टाइम नहीं देता मैं, ठीक है। स्पीड रखनी है हमें हर चीज की, तो इसमें भी ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, दो मिनट में पहुंचो सारे के सारे। सिर्फ दो मिनट दे रहा हूं, दो मिनट बाद कोड भी हटा दूंगा, सिंपल सी बात है। इंटरेस्टेड बच्चा आएगा और उसको बेनिफिट बहुत होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट बेनिफिट है, ठीक है, तो आप जुड़ सकते हो इसमें, ठीक है बच्चा, जल्दी से जुड़ जाओ सारे के सारे, ए टू जेड बच्चा, ठीक है। बेनिफिट है यार इसका, मतलब ऐसी चीजों का ना बहुत बेनिफिट होता है, जब बेनिफिट हो रहा है तो उसको यूटिलाइज करो, ठीक है, क्या पता बाद में आपको इसका कोर्स देना पड़े, अभी फ्री है, ठीक है, तो अभी अभी मैं जुड़ जाऊं उसके साथ, ठीक है बच्चे। स्टार्ट कर रहा हूं मैं किसको, मुझे उम्मीद है सारे आ चुके हैं। किसको स्टार्ट करते हैं, बेहतरीन किस करेंगे, ए टू जेड बच्चा जुड़ गया होगा, ठीक है, स्टार्ट करते हैं किसको, ए टू जेड बच्चा जुड़ चुका होगा, जो नहीं जुड़ा है वो जुड़ जाओ, दो मिनट दिए हुए हैं, दो मिनट बाद स्टार्ट कर दूंगा। देखो यार, कोई बच्चा जो अभी तक नहीं जुड़ पाया है, कैसे जुड़ना है ये देख लो। आपको अनअकैडमी ऐप ओपन करनी है, अनअकैडमी ऐप ओपन करो, उसमें मेन टैब पे क्लिक करके प्लस का ऑप्शन आएगा, प्लस पे क्लिक करके टेस्ट का ऑप्शन, टेस्ट पे ज्वाइन कीजिए, उस पे ये कोड लगेगा।
और साथ के साथ है याद रखना कि मेरी फ्री क्लास है कल सुबह अनअकैडमी पे 10 से 12 हिस्ट्री की स्पेशल क्लास है, जरूर ज्वाइन करिएगा। आप प्रोफाइल फॉलो करिए अमनदीप शर्मा, आपको मेरी क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अनअकैडमी जाके अभी किसके बात कर लेना। बाकी कल से कोर्स स्टार्ट है, फुल फ्लेज कोर्स है। जो भी बच्चा देख रहा है ना, मतलब अगर आपको साइंस मैथ रीजनिंग एक साथ पढ़नी है तो सभी के सभी इस कोर्स में जुड़ सकते हैं। कैसे इस कोर्स को ज्वाइन करना है, पहले तो आप प्रोफाइल फॉलो करेंगे, ठीक है। दूसरा आप इस रेफर कोड को यूज करेंगे लाइव अमन, ठीक है। तीसरा बच्चे याद रखिएगा आपको मैनेज गोल पे जाना है, ठीक है, मैनेज गोल पे जाना है, ठीक है, मैनेज गोल पे जाना है। मैनेज गोल पे जाने के बाद गेट सब्सक्रिप्शन में क्लिक करो, मंथ सिलेक्ट करो, ठीक है, ये मंथ है, मंथ सिलेक्ट करिए। उसके बाद live Aman refer code use करिए। क्या? Live Aman refer code use करिए टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए हर एक बच्चा, ठीक है। ये क्लास साढ़े छह बजे, जो भी बच्चा कह रहा है कि सर टेन परसेंट डिस्काउंट से सर कम हो रहा है ये, तो हमें ना और चाहिए डिस्काउंट, तो यार बिल्कुल ले लो, आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे और लेना डिस्काउंट आप लो। इस क्विज को ज्वाइन करके इसमें कॉइन जीतो, जितने कॉइन जीतोगे उतना डिस्काउंट बढ़ेगा आपका, ठीक है। जल्दी से जीतो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने तो क्विज स्टार्ट करा है अभी बस, ठीक है। अनअकैडमी ओपन करो, इस मेन टैब पे क्लिक करके ये कोड लगा दो जल्दी से, दो मिनट दे रहा हूं, ए टू जेड बच्चे को दो मिनट दे रहा हूं, दो मिनट बाद किसको स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। जल्दी से पहुंच जाओ ए टू जेड बच्चा, मुश्किल क्वेश्चन है थोड़े से, लेकिन आपको क्विज देना ही पड़ेगा क्योंकि बेनिफिट ही आपका इसमें, ठीक है। जल्दी से जुड़ जाओ सारे के सारे, ठीक है। करें सेशन को एंड, मैं सेशन को एंड कर रहा हूं यहां पे, और उम्मीद है सारे के सारे पहुंच चुके हैं। किसको स्टार्ट किया जाए? ए टू जेड बच्चा पहुंच चुका है। चलिए बच्चे उम्मीद है सारे आ चुके हैं। मैं सेशन को एंड कर रहा हूं, क्विज को कंप्लीट करो और उसके बाद आप जो है अभी साढ़े नौ बजे मैं क्लास लेके आने वाला हूं जीके की। आप GK with Aman sir search करिएगा, ठीक है, GK with Aman sir search करिएगा और मेरी इस क्लास में जुड़िएगा। साथ के साथ अनअकैडमी पे भी अमनदीप शर्मा सर्च करके फॉलो कर लो, क्योंकि बच्चे उसमें भी आपको कल सुबह से 10 से 12 हिस्ट्री का सेशन मिलने वाला, 500 क्वेश्चन एक ही क्लास में, ठीक है। बेनिफिशियल क्लास होगी, फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए सेशन में एंड करते हैं, मिलते हैं साढ़े नौ बजे। GK with Aman sir search करिएगा, ठीक है, कितने बजे? साढ़े नौ बजे यूट्यूब पे, और साथ के साथ अनअकैडमी सर्च करिए अमनदीप शर्मा, प्रोफाइल को फॉलो करिए और।